एनाफाइलैक्सिस, इसको कहा जाता है सेवियर एलर्जिक रिएक्शन। जब एलर्जी बहुत हद से ज़्यादा हो जाए तो वहाँ पे आपको जो हो सकता है उसके कारण एयरवे कंस्ट्रिक्शन हो सकता है, सांस लेने में दिक्कतें हो सकती हैं, बहुत सारे लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन। इस कंडीशन में कुछ कुछ दवा देना पड़ता है। तो as a pharmacist, as a nurse आप कौन कौन सी दवा एडमिनिस्टर करेंगे उस हिसाब से इस वीडियो को डिज़ाइन किया गया है। एलर्जेटिक रिएक्शन की इंडियन मेडिसिन और दवा क्या है? Antihistamines, first type of medicine is antihistamines. Antihistamines brand name Avil, cetirizine Bharat में। डोजेज क्या है यहाँ पर? आपको ये जो मेडिकेशन है इस मेडिकेशन को ओरली लेना पड़ता है, आपको डायरेक्टली विथ वाटर आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। डिपेंड करता है एलर्जी की कंडीशन के ऊपर। उसके बाद आता है कैसे यूज़ किया जाता है। इस टैबलेट को पानी के साथ लेना पड़ता है, खाने से, खाने के बाद, खाने के साथ आपको लेना पड़ता है। दिन में एक बार, दो या दो बार या फिर तीन बार, डिपेंडिंग अपॉन योर कंडीशन। इसके बाद आते हैं दूसरे टाइप पे कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के इंडियन ब्रांड नेम प्रेडनिसोलोन है। डोजेज क्या है इसका? डोजेज पर्टिकुलरली बात करें तो हेल्थ केयर प्रोफेशनल प्रिस्क्राइब करेंगे, जो इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करने में मदद करता है। शरीर में जो इन्फ्लामेशन होता है, सूजन होता है, उसको घ-, घटाने में, कम करने में मदद करता है। इम्यून रिस्पॉन्स के वजह से ये सूजन होता है तो उसको घटाने में मदद करता है। इसका यूज़ करना भी नॉर्मल पानी के साथ आपको कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स जैसे कि प्रेडनिसोलोन है उसको लेना पड़ेगा। उसके बाद बात करते हैं थर्ड ऐसे मेडिसिन जिसका नाम है epinephrine and auto injector. Epinephrine auto injector बहुत ही इंपॉर्टेंट एक दवा है, ब्रांड नेम एपीपेन। अब देखो इसको, इसका काम ये होता है कि आपका सेवियर एलर्जिक रिएक्शन को कम करे, आपकी ब्रीदिंग कैपेबिलिटी को ये बढ़ाए, क्योंकि एलर्जिक रिएक्शन के कारण जब एयरवे कंस्ट्रिक्शन होता है, वेजोडायलेटेशन होता है, उसके कारण आप ब्रीद नहीं कर पाओगे, आपके सांस फूलने लगेगा। और इस सिचुएशन में एपीपेन और एपिनेफ्रिन ऑटो इंजेक्टर जो है वो आपकी सांस लेने की ये दिक्कत को दूर करेगा। ये ऑटो इंजेक्टर जैसे इंस्ट्रक्शन के साथ आता है, इंस्ट्रक्शन मैनुअल के साथ, उस हिसाब से आपको पढ़ के ठीक ठाक से यूज़ करना है। इसके बाद आता है mast cell stabiliser. Mast cell stabiliser का भारतीय ब्रांड नेम जो है सोडियम क्रोमोग्लाइकेट, ठीक है। इसका मैकेनिज्म क्या होता है? ये बेसिकली इम्यून सिस्टम का जो सेल है वो हिस्टामिन बोल के एक केमिकल रिलीज करता है, जिसके कारण एलर्जी होता है बॉडी में। हर एक, हालांकि अलग-अलग कारण एलर्जी होता है, मगर हिस्टामिन के रिलीज के कारण जो एलर्जी होता है उस पर्टिकुलर एलर्जी को ये ब्लॉक करता है, प्रिवेंट करके रखता है।
ये जो मैस्ट सेल स्टेबलाइजर्स हैं, जनरली ये आई ड्रॉप के तौर पे यूज़ होता है या फिर इनहेलर्स के तौर पे भी यूज़ होता है या फिर डायरेक्ट इंजेक्शन के तौर पे भी यूज़ किया जाता है और सेवियर लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन में यूज़ किया जाता है। इसके बाद आता है नेज़ल डिकॉन्जेस्टेंट्स, क्योंकि एलर्जी के कारण जब आपकी नाक सर्दी में जैम हो जाता है तब नेज़ल डिकॉन्जेस्टेंट्स चाहिए। Example brand name Otrivin. Dosage क्या होता है? नेज़ल स्प्रे और ड्रॉप के तरह आप इसको लेना पड़ता है, जो आपकी नेज़ल कंजेशन को क्लियर करता है और ब्रीदिंग को, सांस लेने में जो दिक्कतें हो रही थी उसको ठीक करने में मदद करता है। इसको स्प्रे के तरह या फिर ड्रॉप की तरह यूज़ किया जाता है। एसओएस जब चाहिए, जब सांस लेने में दिक्कतें चल रहा है और वो पर्टिकुलरली एलर्जी के कारण चल रहा है तब इसको दिया जाता है। ऑट्रिविन को आप सर्दी के टाइम में भी, जब सर्दी ज़्यादा हो जाता है, ज़ुकाम होता है, उस हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आता है टॉपिकल स्टेरॉइड्स। देखो टॉपिकल स्टेरॉइड में जो ब्रांड नेम इंडिया में आता है वो होता है बेटनोवेट, शायद आप सुने होंगे नाम। ये जो इन्फ्लेमेशन होता है उसको कम करने में मदद करता है। और टॉपिकल स्टेरॉइड का मतलब ये होता है वो टॉपिकली अप्लाई होगा, मतलब आपकी स्किन के ऊपर अप्लाई होता है। जो एलर्जी के कारण जो स्किन रैश होता है, लाल हो जाता है स्किन, वहाँ पे ब्लिस्टर जैसे स्ट्रक्चर्स फॉर्म हो जाता है, उसको रेगुलेट करने में, कम करने में बेटनोवेट जैसे टॉपिकल स्टेरॉइड्स काम करता है। आपको जिस जगह पे एलर्जी रिएक्शन हुआ है उस जगह को पहले क्लीन करना है, फिर उसके बाद हाथ से वहाँ पे अप्लाई करना है। ये टॉपिकल स्टेरॉइड को धीरे धीरे उस जगह पे आपको रब करना है, मिक्स कर देना है। और जब भी वो जगह फिर से ड्राई हो जाए, दिन में दो से तीन बार आप इसको ले सकते हो। इसके बाद बात करते हैं एंटीहिस्टामिन आई ड्रॉप्स के बारे में। देखो एलर्जी का एक बहुत बड़ा सिम्टम होता है आँखों में, आँख लाल हो जाना, पानी आना आँख में ज़्यादातर, और वहाँ पे खुजली जैसा होना, चुभन जैसा होना, ये सारे चीज़ एलर्जी के कारण होता है। तो आँख में जब एलर्जी के रिएक्शंस हो, उसके लिए ब्रांड नेम है ओलोपैटाडीन बोल के, antihistamine eye drop, olopatadine, okay. और यहाँ पे ओलोपैटाडीन क्या करता है, आँखों की जो ईचिंग होता है, रेडनेस होता है, लाल हो जाना, खुजली जैसा होना, ये सारे रिएक्शन को कम करता है। इसको आई ड्रॉप की तरह आपको यूज़ करना है, जिस हिसाब से दिन में एक, दो या तीन बार, जनरली दो बार या तीन बार या फिर कभी-कभी उससे ज़्यादा बार भी देना पड़ सकता है, डिपेंडिंग अपॉन योर सिचुएशन. उसके बाद बात करते हैं एंटीहिस्टामिन सिरप्स और ओरल ड्रॉप, जो कि एंटीहिस्टामिन सिरप की तरह आता है और खाने की ड्रॉप की तरह लिक्विड फॉर्मेट में आता है। ऐसा इंडियन ब्रांड नेम है फिनाइलफेरिन, राइट।
इसको कैसे लेना होता है, ये बेसिकली क्या काम करता है फिनाइलफ्रिन, इसके बारे में बात करें। ये जो नॉर्मली नेज़ल कंजेशन होता है, नाक में जो कंजेशन होता है, रनी नोज़, हर वक्त पानी आना नाक से, ये सारे सिम्टम को मैनेज करता है। और ये लिक्विड फॉर्मेट में आता है, मतलब आपको लिक्विड इसको लेना पड़ेगा और दिन में दो बार या तीन बार लेना पड़ता है डिपेंडिंग अपॉन योर कंडीशन। तो ये सारे एलर्जिक रिएक्शन के मेडिसिन हैं, antihistamines, corticosteroids, epinephrine auto injector, mast cell stabilizers, nasal decongestants, topical steroids और एंटीहिस्टामिन आई ड्रॉप्स। ये सारे प्रकार की दवा आपकी एलर्जी रिएक्शन में बहुत ज़्यादा मदद करेगा और एलर्जिक रिएक्शन में पेशेंट्स को ठीक रखने में भी मदद करता है। तो आशा करते हैं वीडियो हेल्पफुल है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना इस चैनल को, ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you.